नमस्कार दोस्तों, जैसा कि मैंने आप लोगों को बोला था कि मैं कल से डेली का डेली एक वीडियो भारत के इतिहास का और एक वीडियो भारत के भूगोल का डालूँगा। कल मैंने सिंधु घाटी सभ्यता का पहला पार्ट डाल दिया है, दो पार्ट में सिंधु घाटी सभ्यता पूरा का पूरा ख़त्म हो जाएगा। इस वीडियो में मैं आप लोग को भारत का परिचय बताऊँगा, मतलब भारत के बारे में बेसिक नॉलेज। और ये वीडियो देख करके आप लोग को पता चल जाएगा कि मैं आप लोग को किस तरीके से पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। थोड़ा सा जो हल्का सा अभी इस पेज में जो है वो बस थोड़ा थ्योरी है, उसके बाद हर चीज़ पूरा का पूरा आपको डायग्राम में, मैप में मिलेगा। देखिएगा, गारंटी है। और एकदम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो आजकल पीएससी पूछ रहा है और फ्यूचर में पूछ सकता है, इस टाइप के पूरा का पूरा क्वेश्चन मैप से क्लियर करूंगा मैं आप लोग का। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारे जो भारत देश है, भारत देश पूर्ण रूप से उत्तरी गोलार्ध में है। अब ये उत्तरी गोलार्ध क्या होता है मैं ये आप लोग को थोड़ा देर बाद समझाऊंगा, ठीक है। देखिए, अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करेंगे तो हमारा जो भारत है वो विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। क्षेत्रफल की दृष्टि से हमारा देश कौन से नंबर पर है? सातवें नंबर पर है। और जनसंख्या की दृष्टि से कौन से नंबर पर है? तो ये दूसरे नंबर पर है। पहले नंबर पर कौन है? पहले नंबर पर है अपना चाइना। नामोत्पत्ति देखें, मतलब हमारे भारत का नाम की उत्पत्ति कैसे हुई है, तो अगर हिंदी में बात करें तो हिंदी में इसको भारत कहते हैं। भारत कहने का कारण ये है कि यहाँ पर प्राचीन समय में एक सम्राट थे भरत नाम के, भरत जो कि मुनि के वंशज हैं। किसके वंशज हैं? मुनि के वंशज हैं और ऋषभ देव के सबसे बड़े बेटे थे। ये उतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है कि किसके पुत्र थे, फिर भी अपने को जान लेते हैं। तो हमारा जो देश का भारत नाम इनके नाम पर पड़ा, राजा भरत के नाम पर। और भारत का मतलब होता है आंतरिक प्रकाश, ये अपने को याद रखना है। भारत का मतलब क्या होता है? आंतरिक प्रकाश। साथ ही साथ देखिए, अंग्रेजी में भारत को इंडिया कहते हैं। अंग्रेजी में भारत को क्या कहते हैं? इंडिया। इंडिया इसलिए कहते हैं क्योंकि सिंधु नदी को अंग्रेज इंडस कहते थे और ये इसको पहले सिंध देश भी कहा जाता था, वहीं से फिर आया इंडिया। सिंधु नदी को इंडस कहने के कारण वहाँ के जो भूमि थी वहाँ को इन लोगों अंग्रेजों ने क्या कहा? इंडिया कहा, और भारत का नाम पड़ गया इंडिया। मतलब भारत के दो नाम हुए, हिंदी में भारत और अंग्रेजी में इंडिया। एक नाम और चलता है हिंदुस्तान। कायदे से हिंदुस्तान का मतलब होता है हिंद की भूमि, मतलब हिंदू की भूमि। लेकिन हमारा देश एक धर्मनिरपेक्ष देश है, तो यहाँ पर हर कोई आ, हर जाति धर्म के लोग हैं, फिर भी हमारे देश को हिंदुस्तान भी कहा जाता है। हिंदुस्तान का मतलब होता है हिंदू की भूमि। प्राचीन वैदिक काल में हमारे देश को आर्यावर्त कहा जाता था, जम्बूद्वीप कहा जाता था, अजनाभ देव के नाम से भी जाना जाता था। और बहुत समय पहले बोलचाल के भाषा में भारत को क्या कह देते थे? सोने की चिड़िया भी कह दिया करते थे। ये हो गया अपना, क्लियर है।
अब देखिए, भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है, जो राष्ट्रीय चिन्ह है वो कौन सा है? सारनाथ से लिया गया है अशोक स्तंभ। क्या लिया गया है? अशोक स्तंभ। ये अभी भी सारनाथ के संग्रहालय में रखा गया है, ठीक है। इसको राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में स्वीकार किया गया था 26 जनवरी 1950 को। अशोक स्तंभ को अपना राष्ट्रीय चिन्ह कब माना गया था? तो 26 जनवरी 1950 को। एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है, इसमें हैं चार शेर, लेकिन दिखते हमको तीन ही हैं, एक छुप जाता है, एक हमको दिख नहीं पाता है, ठीक है। और इसी के नीचे में देवनागरी लिपि में लिखा है सत्यमेव जयते। देवनागरी लिपि में क्या लिखा है? सत्यमेव जयते। ये भारत का ध्येय वाक्य है। भारत के राष्ट्रीय झंडे, अब देखिए एक ये राष्ट्रीय चिन्ह था, अब भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है उसके बारे में देखिए। आप सभी जानते होंगे कि इसमें तीन समांतर आयताकार पट्टियाँ होती हैं। ऊपरी रंग केसरिया का है, बीच का रंग सफ़ेद रंग का है और सबसे निचला रंग कौन सा है? तो सबसे निचला रंग है अपना हरे रंग का है। झंडे की जो अनुपात होता है वो तीन अनुपात दो का अनुपात है। झंडे का अनुपात क्या होता है? तीन अनुपात दो का है। और झंडे के बीच में मतलब जो सफ़ेद रंग है वहाँ पर एक धर्म चक्र या उसी को अशोक चक्र कहते हैं, जो कि गहरे नीले रंग में है, उसमें चौबीस तीलियां हैं, वो बना हुआ है। मतलब हमारे झंडे का मेन चीज़ याद रखना है कि उसमें अनुपात कितना है लंबाई चौड़ाई का, तीन अनुपात दो है। ये यहाँ से एक इंपॉर्टेंट बस क्वेश्चन यही है। हमारा जो देश है का जो राष्ट्रीय गान है जनगण मन, उसको किसने लिखा है? रविंद्रनाथ ठाकुर ने। और जनगण को जो राष्ट्रीय गान कब माना गया था? तो चौबीस जनवरी 1950 को। उसी समय जब स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा था तो वंदे मातरम वंदे मातरम करके क्रांतिकारी बहुत ज़्यादा जोर लगाते थे। तो वंदे मातरम को भी हमारे देश में उतना राष्ट्रीय गान के समान ही दर्जा दिया जाए, इसके लिए बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत बनाया गया। क्या बनाया गया? राष्ट्रीय गीत। उसके साथ भारत सरकार ने अपना पंचांग माना है। शक संवत को क्या किया? अपना पंचांग माना है। किसको माना है? शक संवत को अपना पंचांग माना है, ठीक है। और इसका पहला महीना चैत्र है और ये भी तीन सौ पैंसठ दिन का ही होता है। अंग्रेजी के समान ही है पूरा का पूरा, एकदम इसके दिनों उसी के हिसाब से बैठते हैं। अंग्रेजी कैलेंडर को हम लोग ग्रेगरी कैलेंडर कहते हैं, ठीक है। चलिए अब ये देखिए, ये है अपना मेन भारत का मैप। इस भारत को मैं आप लोग को बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर कर दूंगा, हर एक एक चीज़, नदी, पहाड़, कुछ ट्रिक से भी जाएगा, कुछ ज़्यादातर मैं मैप से बताऊंगा तो इसमें से ट्रिक की उतनी खास आवश्यकता नहीं पड़ेगी, एक बार में याद भी हो जाएगा। देखिए हमारे देश में कितने उनतीस राज्य हैं और सात केंद्र शासित प्रदेश हैं। अपने लिए ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा क्योंकि हम लोग छोटा मोटा एग्जाम का तैयारी नहीं कर रहे हैं। उनतीस राज्य हैं और सात केंद्र शासित प्रदेश हैं। अपने से क्या पूछेगा आप देखिए, ये मैप से मैं आपको पूरा उनतीस राज्य तो नहीं गिनाऊंगा, एक ही टाइप के क्वेश्चन पूछ सकता है। पूछेगा कि भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान। कौन सा है सबसे बड़ा राज्य? राजस्थान है।
भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा हुआ? राजस्थान। अब पूछ सकते हैं भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो ये देखिए, भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा है। अब देखिए, उसके बाद पूछेगा कि ऐसा कौन सा राज्य है जो भारत के साथ सबसे अधिक राज्यों के साथ सीमा बनाता है? ध्यान दीजिएगा, ऐसा कौन सा राज्य है जो भारत के सबसे अधिक राज्यों के साथ सीमा बनाता है? तो वो है उत्तर प्रदेश। कितने राज्यों के साथ सीमा बनाता है? तो आठ राज्यों के साथ। देखिए, पहला है उत्तराखंड, उत्तराखंड की राजधानी देहरादून, दूसरा हिमाचल प्रदेश, उसकी राजधानी शिमला, तीसरा है आपका हरियाणा, ठीक है, चौथा है अपना क्या? राजस्थान, और पांचवा क्या हो गया? मध्य प्रदेश, राजधानी क्या है उसका? भोपाल, छठवां क्या है? छत्तीसगढ़, सातवां क्या है? झारखंड, और आठवां क्या है? बिहार। उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा राज्यों के साथ सीमा बनाता है। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है आप लोगों से कि भारत की ऐसा कौन सा राज्य है जो सबसे कम राज्यों के साथ सीमा बनाता है? वो है अपना सिक्किम। कौन सा है? सिक्किम है। सबसे कम राज्य, सिर्फ और सिर्फ पश्चिम बंगाल, ये जो है ना पश्चिम बंगाल के साथ बस सिक्किम सीमा बनाता है। और एक चीज़ ये है कि ये सबसे अधिक देशों के साथ भी सीमा बनाता है। सिक्किम जो है, एक इधर है चाइना, यहाँ हो गया नेपाल और इधर हो गया भूटान। सिक्किम तीन देशों के साथ सीमा बनाता है, नेपाल, चीन, भूटान। क्लियर है? और सबसे कम राज्यों के साथ सीमा बनाता है सिक्किम ही है। ठीक है, किसके साथ सीमा बनाता है? पश्चिम बंगाल। क्लियर है? अब एक और क्वेश्चन बनता है, हमारे देश का कौन सा राज्य है जो तीनों ओर से किसी अन्य देश से घिरा हुआ है? तीन ओर से किसी अन्य देश से घिरा हुआ है तो, या अन्य देश ना कहें, बांग्लादेश बोल देता है ज़्यादातर, किसी एक ही अन्य देश से घिरा हुआ है तो वो है त्रिपुरा। देखो इधर से ये वाला भूमि पूरा कवर कर रहा है, इधर से पूरा घिरा है, इधर से पूरा घिरा, बस इधर नहीं घिरा है। बात समझे? तो त्रिपुरा क्या है, तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। किससे घिरा हुआ है? बांग्लादेश से घिरा हुआ है। ये कुछ क्वेश्चन हुए जो भारत के राज्यों से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं। ये इधर सात बहनें हैं, इन सात बहनों का अपने को जनरली क्या करना रहता है, नाम और उनकी सात बहनें से कहा जाता है, ठीक है, ऐसा कुछ सात बहन नहीं है। जैसे अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर हो गया, आसाम, आसाम की राजधानी दिसपुर हो गया, मेघालय की राजधानी शिलोंग हो गया, नागालैंड की राजधानी कोहिमा है, मणिपुर की राजधानी इम्फाल है, मिजोरम की राजधानी आइजोल है। ये अपने को इधर का याद रखना है, ठीक है। ये जैसे जैसे मैं आप लोग को आगे भूगोल पढ़ाते जाऊंगा तो ये सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब मेन हम लोग देखते हैं भारत की स्थिति। एक मिनट ना, आगे देखते हैं हम लोग कि भारत की स्थिति।
ठीक है, तो स्थिति देखने से पहले हम लोग ये देख लेते हैं भारत का विस्तार कहाँ से होता है। देखिए भारत का जो एकदम उत्तरी बिंदु है वो कितना है? सैंतीस अंश छः मिनट। कितना है? सैंतीस अंश छः मिनट। यहीं पर है इंदिरा कॉल। क्या है यहाँ पर? इंदिरा कॉल। इसको याद रखने का एक तरीका बता रहा हूँ। इंदिरा कॉल, एकदम ऊपर में चढ़ करके आप लोग किसी को बुला रहे हो। किसको बुला रहे हो? इंदिरा जी को, इंदिरा कॉल। ठीक है, अब एकदम जो मुख्य भूमि, अगर मुख्य भूमि का अंतिम बिंदु बोले तो ये आठ अंश चार मिनट है। यहाँ पर क्या है? मुख्य, मुख्य भूमि का अंतिम बिंदु है आठ अंश चार मिनट है। लेकिन अपना जो एकदम अंतिम पॉइंट है ना, ये यहाँ पर वीडियोस के पीछे छुप गया है, यहाँ पर छः अंश चार मिनट जो है ना वो है इंदिरा पॉइंट। भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो इंदिरा पॉइंट है, छः अंश चार मिनट। लेकिन वो मुख्य भूमि में नहीं है, ये अंडमान निकोबार में आता है। यहाँ पर मुख्य भूमि का अंतिम बिंदु पूछेगा तो मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु पूछेगा तो कितना है? आठ अंश चार मिनट। यहाँ पर है अपना कन्याकुमारी। ठीक है, और ऊपर में क्या है? इंदिरा इंदिरा कॉल है सैंतीस अंश छः मिनट में। और दक्षिणतम बिंदु क्या बोलते हैं आप लोग? इंदिरा पॉइंट। सबसे दक्षिणतम बिंदु छः अंश चार मिनट है। ठीक है, अब उसके बाद देखिए ये सब आप लोगों को पूरा अक्षांश देशांतर ना जस्ट अगले स्लाइड में पूरा क्लियर हो जाएगा क्या होता है अक्षांश, क्या होता है देशांतर। ठीक है, अब देखिए भारत का सबसे पश्चिमतम बिंदु 68 अंश 7 मिनट है, अड़सठ अंश सात मिनट। ये है गुजरात का, ठीक है, ये गुजरात में है। सैंतीस, सिक्सटी एट अंश सात मिनट कहाँ पर है? गुजरात में है। और इस जगह का क्या नाम है? घुआर मोटा। क्या नाम है? जगह का नाम है घुआर मोटा। क्वेश्चन पूछ सकता है भारत के सबसे पश्चिमतम बिंदु का नाम क्या है? घुआर मोटा। क्या है? घुआर मोटा। ठीक है, 68 अंश सात मिनट। और भारत का सबसे पूर्वी बिंदु कहाँ है? तो ये है अपना अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। और इसका नाम क्या है? किबितू। क्या नाम इसका? किबितू। कितना है? 97 अंश 25 मिनट, संतानवे अंश 25 मिनट है इसका। ठीक है, याद रखना है। भारत का सबसे उत्तरतम बिंदु सैंतीस अंश छः मिनट, भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु मुख्य भूमि का पूछेगा तो आठ अंश चार मिनट, और एकदम दक्षिणतम बिंदु पूछेगा तो क्या है? छः अंश चार मिनट। ठीक है, और सबसे उच्च उत्तरी बिंदु को कहते हैं हम लोग इंदिरा पॉइंट, सबसे दक्षिणी बिंदु को कहते हैं हम लोग, वहाँ से इंदिरा कॉल है ना, सबसे उत्तरी बिंदु क्या है? इंदिरा कॉल, सबसे दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट, और सबसे पश्चिमी बिंदु घुमार मोटा, और सबसे पूर्वी बिंदु तो किबितू। क्लियर है? अब यहाँ से पूछता है, क्वेश्चन बनता है, भारत का पूर्व से, ये पूर्व से लेकर पश्चिम तक की लंबाई कितनी है? तो 2933 किलोमीटर लंबा है। कितना लंबा है? 2933 किलोमीटर लंबा है। ठीक है, और अगर मान लो आपसे पूछेगा पूरब से पश्चिम तक, पूरब से पश्चिम कितना हुआ? 2933। और अगर उत्तर से दक्षिण, ऊपर से लेकर नीचे, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक अगर अपने को पूछता है तो कितना है? 3214 किलोमीटर। कितना है? 3214 किलोमीटर। इस चीज़ को याद रखना अपने को, ठीक है। पूर्व से पश्चिम की लंबाई कितनी है? 2933 किलोमीटर। और उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है? 3214 किलोमीटर। क्लियर है? अब देखिए हमारे देश को कौन आ, कौन कौन से और देश अलग से और टच करते हैं, ये देखना है। तो सबसे पहला है पाकिस्तान, अपना कट्टर दुश्मन। <laughs> पाकिस्तान ये यहाँ पर गुजरात को टच कर रहा है, पहला पहला राज्य, दूसरा राजस्थान को टच कर रहा है, तीसरा पंजाब को टच कर रहा है और चौथा कश्मीर को टच कर रहा है। मतलब पाकिस्तान कितने राज्यों को टच करता है? चार राज्यों को। पहला गुजरात, दूसरा राजस्थान, तीसरा पंजाब और चौथा क्या है? कश्मीर, जम्मू कश्मीर। अफगानिस्तान हमारे देश के साथ सबसे छोटी सीमा बनाता है। हमारे देश के साथ सबसे छोटी सीमा कौन सा देश बनाता है? तो वो है अफगानिस्तान, ठीक है। और ये सिर्फ और सिर्फ कश्मीर को बस यहीं पे हल्का सा छूता है, ठीक है। उसके बाद भारत को टच करने वाला अगला राज्य कौन सा, अगला देश कौन सा है? तो चीन। चाइना टच करता है हमारे जम्मू कश्मीर को। ये हो गया अपना क्या, हिमाचल प्रदेश यहाँ पर। फिर उसके बाद पहला क्या है ये, एक जम्मू कश्मीर, दूसरा हिमाचल प्रदेश, तीसरा उत्तराखंड, चौथा क्या है यूपी, पांचवा क्या है बिहार, छठवां क्या है सिक्किम, और ये यहाँ से आ गए, ये हो गया अरुणाचल प्रदेश। यहाँ पर क्या है अरुणाचल प्रदेश। मतलब ये कितने, एक दो तीन, एक मिनट ना, सॉरी यूपी को टच नहीं कर रहा है ना, बीच में ये नेपाल आ गया है ना, यूपी को टच नहीं कर रहा है। क्या है, पहला कश्मीर, दूसरा हिमाचल प्रदेश, तीसरा उत्तराखंड, और यूपी को टच नहीं कर रहा है और साथ ही साथ अपने बिहार को भी टच नहीं कर रहा है ना, ठीक है। अब आ गया क्या अपना, यहाँ पर है सिक्किम, सिक्किम को टच किया और किसको टच किया, ये अरुणाचल प्रदेश को टच किया। मतलब ये भी पाँच को टच करेगा, एक दो तीन, और ये चौथा सिक्किम चार, और ये पाँच। चाइना जो है पाँच राज्यों को टच करता है, ठीक है। अब देखो नेपाल, नेपाल किसको टच कर रहा है? उत्तराखंड को, यूपी को, बिहार को, थोड़ा सा पश्चिम बंगाल को, और किसको, सिक्किम को। ये भी पाँच को टच करेगा, एक दो तीन चार और पाँच। नेपाल किसको किसको टच कर रहा है? उत्तराखंड, यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल और किसको, सिक्किम को। पाँच राज्य को नेपाल भी टच कर रहा है और पाँच राज्य को चाइना भी टच कर रहा है। अब देखो भूटान, भूटान किसको किसको टच कर रहा है? ये यहाँ पर है सिक्किम, ये यहाँ पर है पश्चिम बंगाल, ये यहाँ पर है अरुणाचल प्रदेश और ये यहाँ पर है आसाम। एक दो तीन चार, चार राज्यों के साथ सीमा बना रहा है भूटान। क्लियर है? चार राज्यों के साथ सीमा बना रहा है भूटान, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, ये आसाम है और ये अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है।
अब आएगा क्या? बांग्लादेश। बांग्लादेश किसके किसके साथ सीमा बना रहा है? तो ये है अपना पूरा पश्चिम बंगाल, ये पूरा ऐसे गोल घूम के गया है पश्चिम बंगाल, ठीक है। ये क्या है? ये है अपना आसाम, ठीक। ये है क्या? मेघालय, ये क्या है? मेघालय है। ये क्या है अपना? त्रिपुरा, और ये क्या है? मिजोरम। मतलब एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच राज्यों के साथ बांग्लादेश सीमा बनाता है। पश्चिम बंगाल, आसाम, मिजोरम, त्रिपुरा और म्यांमार, ठीक है। और म्यांमार नहीं, ये मिजोरम है यहाँ पर, ठीक है। और साथ ही साथ म्यांमार भी अपने देश, हमारे देश के साथ सीमा बना रहे हैं, ठीक है। म्यांमार भी क्या कर रहा है? हमारे देश के साथ सीमा बना रहा है। ये किसके किसके साथ है? यहाँ पर मिजोरम, ठीक है। ये हो गया अपना अरुणाचल प्रदेश, ठीक। यहाँ पर नागालैंड और मणिपुर आ जाएगा, ठीक। इनके साथ सीमा बना रहा है। ये सब हो गया। अब देखिए मेन है कि हमको ये याद रखना है कि अक्षांश कितना डिग्री है और कितना डिग्री देशांतर है। एक चीज़ बता दूं, अभी अगर अपने पीएससी को देखोगे तो वो अक्षांश और देशांतर से बहुत सारे क्वेश्चन उठा रहा है। तो इस वीडियो में मैंने क्या किया है, अक्षांश और देशांतर को पूरा ए टू जेड, एक, एक भी क्वेश्चन उससे बाहर का नहीं आएगा। अक्षांश और देशांतर अभी हम लोग जिस तरीके से देखेंगे, देखना अभी, ठीक है। देखिए ये जैसे कि मान लो ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है। तो पृथ्वी को अगर दो भागों में मैं काट दूं, एक उत्तरी गोलार्ध बनेगा और क्या बनेगा, एक दक्षिणी गोलार्ध बनेगा, ठीक है। इसका जो सबसे ऊपर का पॉइंट वो रहता है उसको बोलते हैं हम लोग उत्तरी ध्रुव, और जो सबसे नीचे का पॉइंट होता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। क्या है कायदे से अक्षांश और देशांतर रेखा ऐसा कोई पर्टिकुलर नहीं है कि हाँ ये अक्षांश होता है ये देशांतर होता है। पृथ्वी में ऐसी कोई लाइन नहीं खींची गई है, ये सब के सब क्या है, काल्पनिक रेखाएं हैं। ये जैसे आपको दिख रहा है ना, ये पूरी की पूरी क्या है, काल्पनिक रेखाएं हैं, ऐसी कोई पृथ्वी पर रेखाएं खींची नहीं गई हैं। ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए है, जैसे मान लो अगर आप कहीं बैठे हो तो आप तक अगर मेरे को मान लो चिट्ठी भेजना है तो क्या हो जाएगा कि हाँ मैं फलाना गांव फलाना जगह ये सब करके एड्रेस भेज दूंगा। और मान लो अगर आप समुद्र में निकले तो, तो क्या भेजोगे अपना एड्रेस, पानी, पानी में पानी और पानी के पास खारा पानी, ऐसा कुछ एड्रेस भेजेंगे तो क्या मतलब है, कोई आदमी पहुंच पाएगा क्या? हमारे पृथ्वी में एक तिहाई से भी ज़्यादा क्या है, जल है, ठीक है ना। बहुत कम ही भूमि पर ज़मीन है ना रहने लायक, तो रहने लायक के लिए तो हम लोग एड्रेस बना दिए, फलाना देश में फलाना राज्य में भेज दो करके चिट्ठी, या किसी को अगर बुलाना है तो इसको बुला लिए। लेकिन अगर आप पानी में हो तो कैसे बुलाओगे? तो इसके लिए हम लोग यूज करते हैं अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा। पृथ्वी पर जो ये जो क्षैतिज रेखा खींचा गया है इसको कहते हैं हम लोग अक्षांश रेखा। पृथ्वी पर जो क्षैतिज रेखा खींचा गया उसको क्या कहते हैं हम लोग, अक्षांश रेखा। और पृथ्वी पर ये जो ऊर्ध्वाधर रेखा खींचा गया है उसको क्या कहते हैं, देशांतर रेखा। ये थोड़ा देर में देखना एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएगा आप लोगों का, ठीक।
देखिए, अक्षांश और देशांतर रेखा ये काल्पनिक रेखाएँ हैं, ऐसी कोई भी रेखा हमारी पृथ्वी पर नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ काल्पनिक है, ठीक। जो सबसे उत्तरी बिंदु है, मतलब एकदम पृथ्वी का यह ये पॉइंट को हम लोग बोलते हैं नॉर्थ पोल, और एकदम निचले बिंदु को हम लोग क्या बोलते हैं, साउथ पोल, ठीक है। पृथ्वी को एक ये जो हम लोग विषुवत रेखा बोलते हैं, विषुवत रेखा क्या है, जीरो डिग्री, इसको विषुवत रेखा बोला जाता है, इसी को भूमध्य रेखा भी बोलते हैं। भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है। ऊपर के भाग को हम लोग बोलते हैं उत्तरी गोलार्ध और नीचे के भाग को बोलते हैं हम लोग दक्षिणी गोलार्ध। भारत यहाँ पर है, ठीक है। अब देखिए इसमें जो ये क्षैतिज रेखा है इसको हम लोग क्या कहते हैं, अक्षांश रेखा, और जो इसमें ऐसे जो ऊर्ध्वाधर रेखा बनी है उसको हम लोग क्या कहते हैं, देशांतर रेखा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है, ठीक है। अक्षांश रेखा की बात करूं, विषुवत रेखा के उत्तर या दक्षिण में पृथ्वी के केंद्र से नापी गई कोणी दूरी को अक्षांश कहते हैं। अब देखिए ये जैसे मान लो पृथ्वी है, मतलब पृथ्वी का केंद्र है मान लो, ठीक है। यहाँ से अगर यहाँ तक की दूरी पर एक अंश का मैं खींचूंगा लाइन, बात समझ में आया, अगर एक अंश का मैं लाइन खींचूं, ये यहाँ पर मेरे को अब ये पूरा का पूरा एक वृत्त की तरह दिख रहा है। वृत्त में अगर मान लो आपको एक अंश का कोण बनाना है तो एक अंश का कोण बनाओगे तो कितना, ये यहाँ से लेकर अगर एक अंश का मैं कोण बनाया हूँ तो अगर इस बिंदु से इस बिंदु तक जाओगे तो टोटल आपको 110 किलोमीटर चलना पड़ेगा। कितना, 110 किलोमीटर। मतलब एक अक्षांश रेखा कितनी दूरी पर है, 110 किलोमीटर की दूरी पर है। कितनी दूरी पर है, 110 किलोमीटर की दूरी पर है। क्लियर है। पृथ्वी के केंद्र से अगर एक एक अंश की एक एक अंश की दूरी पर पृथ्वी की सतह पर अक्षांश रेखा खींची जाए तो नॉर्थ पोल में अधिकतम 90 और साउथ पोल में अधिकतम 90 रेखा खींच सकते हैं। अब यहाँ पर देखो चाप बन गया, इसके ऊपर कितना लाइन खींच सकते हो 90, और इसके नीचे कितने लाइन खींच सकते हो 90। अभी कुछ दिन पहले अपने यहाँ पीएससी में ही क्वेश्चन आया था कि पृथ्वी पर कुल कितनी अक्षांश रेखाएं हैं। देखो ये कितना डिग्री है, ये जीरो डिग्री है, इसके ऊपर कितना हुआ 90 और इसके नीचे कितना हुआ 90, तो टोटल कितना अक्षांश रेखा हो जाएगा, एक ये विषुवत रेखा जीरो डिग्री, इसके 90 ऊपर और 90 नीचे, तो टोटल कितने हो गया 90 ऊपर और 90 नीचे, मतलब तो कितना हो गया एक सौ इक्यासी। एक ये भी है ना, विषुवत रेखा भी तो है, एक विषुवत रेखा है ना भाई, तो एक विषुवत रेखा प्लस उसके ऊपर 90 और उसके नीचे 90, मतलब पृथ्वी पर कुल कितनी अक्षांश रेखाएं खींची गई हैं, तो पृथ्वी पर कुल एक सौ इक्यासी अक्षांश रेखाएं खींची गई हैं, अपने को याद रखना है। पृथ्वी पर कुल कितनी अक्षांश रेखाएं खींची गई हैं, तो एक सौ इक्यासी रेखाएं खींची गई हैं, और हर रेखा कितनी दूरी पर है, तो 110 किलोमीटर की दूरी पर है। क्लियर है, ये याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए अगला, एक अक्षांश रेखा 111 किलोमीटर है, 110 दशमलव कुछ होता है तो उसको आप लोग 111 लिख सकते हैं, कायदे से 110 दशमलव कुछ कुछ है, ठीक है।
टोटल एक सौ इक्यासी हो गया। विषुवत रेखा ही सबसे लंबी अक्षांश रेखा है। सबसे लंबी अक्षांश रेखा कौन सी है? तो विषुवत रेखा है। और 90 डिग्री वाला नॉर्थ पोल और साउथ पोल अक्षांश रेखा सबसे छोटा है। अब देखिए, अब यहाँ पर आपको ऐसे करके लाइन खींचना है, तो जैसे जैसे ऊपर बढ़ते जाओगे तो लाइन क्या होते जाएगा, छोटा होता जाएगा ना। तो जो 90 डिग्री वाला है, यहाँ पर का जो एकदम 90 डिग्री वाला होगा उसकी लंबाई क्या होगी, एकदम ऐसी लाइन खींचोगे तो छोटा होगा ना भाई। तो 90 डिग्री वाला जो नॉर्थ पोल का जो अक्षांश रेखा है और जो साउथ पोल का अक्षांश रेखा है वो क्या होता है, सबसे छोटा। और जीरो डिग्री ये है सबसे लंबा। किसी वृत्त की सबसे बड़ी रेखा क्या होती है, मतलब जीवा को क्या बोलते हैं, व्यास। तो ये व्यास ही तो है अपना, क्लियर है ना। जीरो डिग्री को क्या बोलते हैं हम लोग, अक्षांश रेखा, ठीक है। जीरो डिग्री क्या है, विषुवत रेखा है। अब देखिए इसके ऊपर जाओगे साढ़े तेईस डिग्री और इसके नीचे जाओगे साढ़े तेईस डिग्री, तो साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ को बोलते हैं हम लोग कर्क रेखा। साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ को क्या बोलते हैं हम लोग, कर्क रेखा बोलते हैं। और साढ़े तेईस डिग्री साउथ को क्या बोलते हैं हम लोग, मकर रेखा। अब इसका क्यों जरूरत पड़ा, क्या है, हमारी पृथ्वी जो है ना एकदम कंप्लीट ऐसे गोल नहीं है, मतलब गोल तो है लेकिन वो एकदम ऐसे सीधा नहीं खड़ी है, वो हल्की सी बैंड है, ऐसे झुकी हुई है। आप लोग ग्लोब देखोगे तो ग्लोब आपको ऐसे सीधा नहीं मिलता है, ग्लोब आपको ऐसे झुका हुआ मिलता है। तो ये ऐसा क्यों है, क्योंकि हमारी पृथ्वी साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। हमारी पृथ्वी कितनी डिग्री झुकी हुई है, साढ़े तेईस डिग्री। और साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ को बोलते हैं कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री साउथ को क्या बोलते हैं हम लोग, मकर रेखा। ये अपने को याद रखना है, ठीक है। और एक डिग्री अक्षांश में एक सौ दस दशमलव कुछ कुछ है, उसको आप लोग एक सौ ग्यारह करके बोल सकते हो, ठीक है। इसके बाद देखिए अब हम लोग देखेंगे देशांतर रेखा, ठीक है। पृथ्वी पर नॉर्थ पोल से साउथ पोल तक खींची गई रेखा को क्या कहते हैं, देशांतर रेखा। अब यहाँ पर नॉर्थ पोल है और यहाँ से लेकर पूरा यहाँ तक साउथ पोल, नॉर्थ पोल से साउथ पोल तक खींची गई रेखा को हम लोग क्या कहते हैं, क्या कहते हैं भाई, देशांतर रेखा। मतलब देशांतर रेखा एक खड़ी लाइन है ना, ठीक है। अब देखो ये कितना है, जीरो डिग्री कहाँ पर है, जीरो डिग्री देशांतर रेखा कहाँ पर है, तो लंदन के ग्रीनविच को हम लोगों ने क्या किया है, जीरो डिग्री माना है। लंदन के ग्रीनविच को क्या किया गया है, जीरो डिग्री माना गया है। और पृथ्वी पर क्या है, हर एक एक अंश, अगर मान लो पृथ्वी का ऐसे पूरा एकदम ऐसे मान लो पृथ्वी का ऐसे पूरा गोल है, बात समझ, पृथ्वी ऐसे गोल है, तो अगर एक लाइन ले लो जीरो डिग्री से, तो जीरो से ऐसे अगर पूरा गोल खींचोगे तो कितना लाइन खींच सकते हो, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ लाइन ऐसे गोल में खींच सकते हैं ना। पूरा का पूरा एक गोल होता है, एक गोल में कितना अंश का कोण बनता है, तीन सौ साठ अंश का। तो हर एक एक अंश पे अगर खींचेंगे तो हम लोग पृथ्वी पर कितनी देशांतर रेखाएं खींच सकते हैं, तो एक तीन सौ साठ कुल देशांतर रेखा खींच सकते हैं। तो याद रखना है पृथ्वी पर कुल कितनी अक्षांश रेखाएं हैं, एक सौ इक्यासी, और पृथ्वी पर कुल कितनी देशांतर रेखाएं हैं, तो तीन सौ साठ। जो देशांतर रेखा लंदन के ग्रीनविच से होकर के गुजरती है उसे जीरो डिग्री देशांतर माना गया है। क्लियर है। जीरो डिग्री देशांतर के पूर्व की देशांतर रेखा को पूर्वी देशांतर और पश्चिम की देशांतर रेखा को क्या कहते हैं, पश्चिमी देशांतर। जैसे कि अगर मान लीजिए यहाँ पर है, ये ज़ीरो डिग्री है लंदन का ग्रीनविच, तो इसके आगे में जो भी लाइन होगा उसको कहेंगे हम लोग पूर्वी देशांतर, और इसके पीछे में जो भी होगा उसको क्या कहेंगे हम लोग? पश्चिमी देशांतर। हमारा भारत देश जो है पूर्वी देशांतर में आता है। पूर्वी देशांतर मतलब कहाँ पर है? यहाँ पर, इधर है, आगे है, लंदन से आगे है, बात समझ में? और उत्तरी गोलार्ध मतलब इसके ऊपर में है, ज़ीरो डिग्री के कहाँ है? ऊपर में है। भारत यहाँ पर है, बात समझ में? आठ आ, क्या है, आठ अंश चार मिनट था ना, तो यहाँ से लेकर के सैंतीस अंश छः मिनट, मतलब हमारा कर्क रेखा को पार करके भी हम लोग ऊपर में भी हैं। कर्क रेखा हमारे देश से इसीलिए गुजरता है, आगे चल के समझ में आ जाएगा खैर पूरा। चलिए आगे देखते हैं। ग्रीनविच रेखा को प्रधान याम्योत्तर रेखा भी कहा जाता है। ग्रीनविच रेखा को एक और चीज़ कहते हैं हम लोग, क्या कहते हैं? प्रधान याम्योत्तर रेखा भी कहते हैं। पृथ्वी 360 अंश घूमने में 24 घंटा का समय लेती है। मतलब क्या है, पृथ्वी अपने अक्ष पर ऐसे पूरा एक बार ऐसे गोल चक्कर घूमने के लिए कितना समय लेगी? 24 घंटे का समय लेगी। 24 घंटे का समय अगर इसको मिनट में कन्वर्ट करो तो लेती है 1440 मिनट। कितना समय ले रही है? 1440 मिनट समय ले रही है। मतलब क्या है, 1440 मिनट को अगर 360 अंश से, से भाग करोगे तो कितना आएगा? 4 मिनट। मतलब क्या है, पृथ्वी एक अंश घूमने के लिए कितना समय लेती है? 4 मिनट। पृथ्वी एक अंश घूमने के लिए कितना समय लेती है भाई? 4 मिनट लेती है। याद रखना इस सारी चीज़ों को, मैथमेटिकली है पूरा। 360 डिग्री घूम रही है 24 घंटे में, तो एक अंश कितने डिग्री में घूमेगी? 4 मिनट में। मतलब क्या है, अगर एक अंश घूमने में उसको 4 मिनट ले रहा है तो 15 मिनट घूमने में कितना लगेगा उसको? एक घंटा लग जाएगा। 60 मिनट मतलब क्या है, एक घंटा। मतलब क्या है, पृथ्वी एक घंटे में 15 देशांतर घूम जाती है। एक घंटे में पृथ्वी क्या करती है, 15 डिग्री देशांतर घूम जाती है। ठीक है, इस चीज़ को याद रखना है अपने को। अब देखिए, जैसे कि अगर मान लो पृथ्वी है, मतलब वो जीरो डिग्री जो देशांतर है ना, अगर इसके इधर जाओगे, पूर्वी पूर्व साइड जाओगे तो वहाँ पर क्या होगा, समय बढ़ता है। पूर्व साइड जाने पर क्या होता है, समय बढ़ता है। और अगर पश्चिम साइड जाओगे तो समय क्या होता है, घटता है। याद रखना। और कितना बढ़ेगा, हर एक अंश पे चार मिनट का समय बढ़ेगा। हर एक अंश पे चार मिनट का समय बढ़ेगा अगर आप पूर्व की साइड जाओगे, और अगर आप पश्चिम की साइड जाओगे तो हर एक अंश पर चार मिनट का समय क्या होगा, कम होगा देशांतर रेखा से। देखो, भारत का मानक समय साढ़े बयासी है। इसका भी कारण है कि भारत के मानक समय को साढ़े बयासी ही क्यों लिया गया है, थोड़ा देर बाद बताऊंगा मैं। अभी देखो, भारत का जो मानक समय है साढ़े बयासी, वो इलाहाबाद के नैनी से लिया गया है। क्लियर है, हमारा जो मानक समय है वो कहाँ से लिया गया है, इलाहाबाद के नैनी से लिया गया है। ये देखिएगा, आपको बता रहा हूँ।
ये ये यहाँ पर है ये इलाहाबाद का नैनी और ये है अपना मानक समय साढ़े बयासी। इसको देखो यहाँ पर क्या है सिक्सटी एट अंश सात मिनट और यहाँ पर क्या है नाइन्टी सेवन अंश कितना पच्चीस मिनट। इन दोनों का अगर अंतर देखोगे तो लगभग लगभग तीस अंश का अंतर है। कितने का अंतर है? तीस अंश का। तीस का आधा कितना होता है? पंद्रह। आप क्या करो, सिक्सटी एट में पंद्रह जोड़ दो या नाइन्टी सेवन में पंद्रह कम कर दो। नाइन्टी सेवन अंश में अगर पंद्रह कम करोगे तो कितना हो जाएगा? नाइन्टी सेवन में पंद्रह कम करो कितना हो जाएगा? बयासी। कितना हो जाएगा? बयासी। मतलब क्या है, इलाहाबाद के नैनी को ही मानक समय क्यों माना गया है? क्योंकि वो 97 अंश 25 मिनट और 68 अंश 7 मिनट के बीच में आता है। बात समझ में? अगर नहीं मानते तो क्या होता, यहाँ पर अगर मान लो ट्रेन, अगर मान लो यहाँ से कोई ट्रेन मान लो चार बजे खुली, ठीक है, तो यहाँ से चार बजे खुली है, लेकिन अगर टोटल आगे चल के पूरा कैलकुलेशन में दिखाऊंगा कितना समय का अंतर आता है, हर एक एक अंश पर कितना का अंतर है, कितने का अंतर है भाई? चार मिनट का। तो तीस अंश में कितना हो जाएगा? तीस चौक तीन चौक बारह, एक सौ बीस मिनट हो जाएगा। मतलब क्या है, ये जो घुआर मोटा में अगर कोई जगह है तो वहाँ पर अगर मान लो चार बज रहा है तो यहाँ पर कितना बजेगा, ये इससे आगे है ना भाई, किबितू, ये ये दो घंटा आगे चल रहा है इससे। मतलब क्या है, गुजरात से अरुणाचल प्रदेश कितना आगे है, दो घंटा आगे चल रहा है। मतलब अगर यहाँ कोई चार बजे निकला तो यहाँ पर कितना बजे पहुँचेगा, एक मिनट ना, ठीक है, मतलब क्या है, इन दोनों में दो घंटे का अंतर है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग, क्या बता रहा था मैं, ये एक मिनट ना, ठीक है। भारत का मानक समय साढ़े बयासी इलाहाबाद के नैनी को लिया गया है। यह पांच राज्यों से होकर गुजरता है, यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्रा से। क्लियर है, किसी किसी गुजरता है? यूपी, एमपी, सीजी, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश से गुजरता है। देशांतर रेखाओं की सर्वाधिक दूरी विषुवत रेखा के पास होती है। अब देखो वहां पर क्या था, ये जैसे ये है, ये जीरो डिग्री है, तो यहाँ पर लाइन क्या है, एकदम स्ट्रेट है, ठीक है। तो देशांतर रेखाओं की सर्वाधिक दूरी कहाँ पर है, तो विषुवत रेखाओं के पास होती है। यह दूरी 111.32 किलोमीटर होती है। याद रखना, एक देशांतर रेखा मतलब कितना होता है, 111.32 किलोमीटर का होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ से आगे जाओगे तो क्या होने वाला है, क्या होगा, हर एक अंश पे चार चार मिनट बढ़ेगा, मतलब 180 अंश में क्या हो जाएगा, 12 घंटा बढ़ जाएगा। और अगर यहाँ से पीछे जाओगे तो क्या हो जाएगा, बारह, एक सौ अस्सी अंश अगर पीछे गए तो क्या हो गया, 12 घंटा पीछे चले जाओगे। मतलब क्या हुआ, देखिए जैसे अगर मान लो पृथ्वी ऐसे गोल है, पृथ्वी क्या ऐसे गोल है, ठीक है। अब यहाँ पर इस साइड से इधर गए हो ठीक है, अब इसमें सेल्फी मोड में है, ठीक है। देखो ऐसे गोल है, एक साइड जा रहे हो तो आगे हो रहा है और एक साइड जा रहे हो तो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। एक साइड कम हो रहा है और एक साइड क्या हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है। तो एक जगह पर आकर के मिलेगा ना भाई, वो 360 वाला क्या है, जो 360 डिग्री है, इधर से 180 गए हो और इधर से क्या है 180 गए हो, मतलब क्या है दोनों के दोनों एक जगह पर मिले तो हैं। तो मतलब क्या हो रहा है देखना, मान लो अगर कोई बंदा यहाँ से 180 अंश गया और कायदे से यहाँ से 180, यहाँ से 180 आगे चला गया है एक आदमी, और यहाँ से 180 क्या हो गया, एक आदमी पीछे चला गया। तो ये जो 180 है ना और इसका जो 180 है, कायदे से वही तो 360 डिग्री है। तो अगर उसी के इधर आ गया तो दूसरा दिन और उधर चला गया तो दूसरा दिन हो जाता है। मतलब क्या है, 180 पूर्वी और 180 पश्चिमी रेखाएँ अलग-अलग ना होकर एक ही रेखा है। अलग-अलग रेखा नहीं है भाई, ये नहीं सोचना है कि अलग-अलग रेखा, वो एक ही रेखा है। और इसलिए 180 डिग्री को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है। जैसे मान लो इधर गए तो दिन बढ़ रहा है, इधर आए तो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो अगर मान लो यहाँ पर कोई आदमी है, ठीक है, तो जैसे ही अगर मान लो यहाँ को रात को या समझ जाओ दिन का छः बज रहा है, क्लियर है, तो दिन का छः यहाँ मंगलवार का हो रहा है और यहाँ पर दिन का छः सोमवार का हो रहा है। ये ताज्जुब वाली बात है। बस अगर मान लो सिर्फ एक अंश का बस अंतर है, इधर चले गए एक अंश इधर हो तो इसमें आप मंगलवार में हो, एक अंश इधर चले गए तो आप किसमें हो, सोमवार में हो। इसीलिए 180 अंश डिग्री को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। ये भी पूछा गया क्वेश्चन है। 180 अंश डिग्री को क्या कहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं, ठीक है। अगर हम लोग देखें भारत की स्थिति को, तो भारत कहाँ पर है, ये अगर मान लो जीरो डिग्री है, ये मान लो आठ अंश है, ठीक है। भारत कहाँ पर है, आठ अंश चार मिनट पर है, ठीक है। आठ अंश चार मिनट से कहाँ तक है, सैंतीस अंश तक है। तो भारत यहाँ पर होगा। ये इधर से मान लो ऐसे करके जीरो डिग्री है, इधर से क्या होगा, साढ़े बयासी अपना गुजरात इलाहाबाद की नैनी होगी, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, साढ़े बयासी डिग्री वाला लिया गया है ना, ठीक है। चाहते तो उन लोग सैंतीस क्या है यहाँ पर सिक्सटी एट अंश सात मिनट वाले को भी ले सकते थे, लेकिन नहीं लिए। क्यों नहीं लिए, समय का अंतर के कारण, वही जो बताया था दो घंटे का अंतर जो पड़ेगा। भारत के आठ अंश चार मिनट से सैंतीस अंश छः मिनट उत्तरी अक्षांश और सिक्सटी एट अंश सात से नाइन्टी सेवन अंश टू फाइव मिनट पूर्वी देशांतर तक फैला हुआ है। ये आप लोगों को पहले बता चुका हूँ मैं। और यहाँ से देखो, यहाँ का जो बिंदु है वो कितना पर है, सिक्सटी एट अंश, और यहाँ का एकदम अपना पूर्वी बिंदु कितना है, नाइन्टी सेवन अंश। दोनों का अगर अंतर देखोगे तो लगभग कितना है, तीस है, लगभग कितना है, तीस देशांतर का अंतर है। तो और एक चीज़ याद रख सकते हो यहाँ से, पृथ्वी जो है पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है ना, पृथ्वी कहीं इधर घूम रही है, ये कायदे से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व ना, मतलब क्या है वो इधर से, ये पश्चिम है, पश्चिम से ऐसे घूम रही है, पश्चिम से पूर्व की ओर, ठीक है। इसके बाद देखेंगे हम लोग, ये देखिए, पृथ्वी एक डिग्री देशांतर घूमने के लिए कितना समय ले रहा है? चार मिनट का। कितना समय ले रहा है? चार मिनट का। मतलब क्या हुआ? तीस अंश घूमने के लिए कितना समय लेगा? तीस गुणी चार मतलब एक सौ बीस अंश। मतलब क्या हुआ? गुजरात अरुणाचल प्रदेश से दो घंटा पीछे चल रहा है। गुजरात क्या है? अरुणाचल प्रदेश से दो घंटा पीछे चल रहा है। और भारत में साढ़े बयासी पूर्वी देशांतर को भारत का मानक समय माना गया है। यह इलाहाबाद के नैनी से गुजरता है। कहाँ से गुजरता है ये? इलाहाबाद के नैनी से गुजरता है। और साढ़े बयासी को ही मानक समय इसलिए माना गया है क्योंकि यह सिक्सटी एट अंश सात और नाइन्टी सेवन अंश पच्चीस मिनट का क्या है? माध्य है। इन दोनों के बीच में आता है, इसलिए उसको लिया गया है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अपने मन से ले लिया गया है। और साढ़े बयासी आप लोगों को बता चुका हूँ ये कहाँ कहाँ से गुजरता है, यूपी, एमपी, सीजी, ओडिशा और आंध्र से होकर के गुजरता है, ठीक है। भारत का समय लंदन के समय से एग्जाम में पूछता है, भारत का समय लंदन के समय से कितना डिग्री आगे चल रहा है, कितना मिनट आगे चल रहा है। देखो तो साढ़े बयासी है ना, तो बयासी एक अंश में कितना मिनट का अंतर रहता है? चार मिनट का। तो बयासी अंश में कितना हो जाएगा? बयासी गुणी चार करेंगे कितना आ जाएगा? तीन सौ अट्ठाईस मिनट। कितना हो गया? तीन सौ अट्ठाईस मिनट। और आधा अंश साढ़े बयासी है ना, आधा अंश चलने में चार का आधा कितना? दो मिनट। तो मतलब क्या है? तीन सौ तीन सौ अट्ठाईस मिनट प्लस दो मिनट, टोटल कितना हुआ? तीन सौ तीस मिनट। और तीन सौ तीस मिनट होता है पाँच घंटा तीस मिनट। मतलब क्या है? भारत का समय लंदन के समय से पाँच घंटा तीस मिनट चल रहा है। ये भूल जाओगे, साढ़े बयासी याद रखना है। बात समझ में? साढ़े बयासी में आप लोग सिर्फ और सिर्फ बयासी में चार का गुणा कर लो और चार का आधा दो, तीन सौ अट्ठाईस में दो जोड़ दोगे तो पाँच घंटा तीस मिनट याद आ, आ जाएगा। मतलब क्या हुआ? भारत का नैनी का समय लंदन के ग्रीनविच के समय से पाँच घंटा तीस मिनट आगे चल रहा है, क्योंकि यहाँ पर है लंदन का नैनी और हम लोग उससे आगे हैं। आगे जाओगे तो समय बढ़ता है और पीछे जाओगे तो समय क्या होता है? कम होता है। इस चीज़ को याद रखना है, ठीक है। देखते हैं हम लोग कर्क रेखा से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कर्क रेखा कितना डिग्री को बोलते हैं? साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ को, ठीक है। ये जो है भारत को दो भागों में बांटता है। मतलब कौन सी रेखा भारत को दो भागों में बांटती है? कर्क रेखा। और पृथ्वी को कौन सी रेखा दो भागों में बांटती है? तो भूमध्य रेखा। अक्षांश रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरता है। जो कर्क रेखा है ना, ये भारत के आठ राज्यों से जाता है। इसका ट्रिक है एक, मित्र पर गमछा झार। क्या है ट्रिक? मित्र पर गमछा झार। मी से होता है मिजोरम, त से होता है त्रिपुरा, मित्र पर प से होता है पश्चिम बंगाल, र से है आपका राजस्थान, मित्र पर ग से है गुजरात, म से है आपका मध्य प्रदेश और छा से है छत्तीसगढ़, झा से है झारखंड और र एक बार हो चुका है राजस्थान में से। मित्र पर गमछा झार, क्या है ट्रिक? मित्र पर गमछा झार। अक्षांश रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरता है? तो आठ राज्यों से होकर के गुजरता है, ठीक है। ये उतना क्वेश्चन नहीं हुआ। अपना सबसे अच्छा क्वेश्चन बनेगा कि कर्क रेखा की सबसे अधिक लंबाई किस राज्य में है? तो किसमें है? एमपी में है। और क्वेश्चन पूछ सकता है, किस राज्य की राजधानी कर्क रेखा पर स्थित है?
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, किस राज्य की राजधानी कर्क रेखा पर स्थित है? तो झारखंड की रांची कर्क रेखा पर स्थित है, ठीक है। साथ ही साथ क्या है, कर्क रेखा के सबसे पास में क्या है? रांची। सबसे पास में क्या है? ये झारखंड की राजधानी रांची। और उसके बाद फिर क्या है? गांधीनगर आता है, उसके बाद फिर आता है भोपाल। मतलब कर्क रेखा के सबसे पास में है रांची, उसके बाद फिर गांधीनगर, फिर भोपाल है। इस चीज़ को अपने को याद रखना है, ठीक है। अब मेरे ख्याल से आप लोगों को भारत का अक्षांश, देशांतर ये सब पूरा का पूरा क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और अक्षांश और देशांतर रेखाओं से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएंगे वो क्लियर हो जाएगा। अब हम फिर से भारत की स्थिति में आ जाते हैं, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग भारत के, मतलब भारत के सीमा से जो जो देश लगे हैं उनके बीच में कौन कौन सी रेखाएं हैं। यहाँ पर भारत और अफगानिस्तान के बीच में जो रेखा है उसको कहते हैं हम लोग डूरंड रेखा। भारत और अफगानिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है? डूरंड रेखा है, ठीक है। अब बार बार ये जो पीओके पीओके आता है इसका भी हम लोग यहीं से क्लियर कर देते हैं। क्या हुआ था, जैसे भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है? तो मैकमोहन रेखा है। भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है? तो मैकमोहन रेखा है, और मैकमोहन रेखा ये है। लेकिन एक्चुअल में ये आता है एलओसी, लाइन ऑफ कंट्रोल। क्या हुआ था, उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हो गया था, ठीक है, और उसी समय पाकिस्तान भी आज़ाद हुआ। तो पाकिस्तान वालों ने क्या किया, यहाँ पर कब, कब्जे, यहाँ पर पाकिस्तान में कुछ कबाली लोग थे, ठीक है। कबाली क्या थे, एक प्रकार के डाकू बोल सकते हैं उनको। कबालियों ने क्या किया, यहाँ पर हमला किया और इतने पूरे सारे ज़मीन को क्या कर लिया, अपने कब्जे में ले लिया था। तो यहाँ का जो राजा था वो डर गया और डर करके क्या किया, भारत के साथ विलय पत्र में शामिल कर लिया। तो फिर हमारे जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे उन्होंने अपनी सेना भेजी और इनको खदेड़ दिया पूरा बाहर तक, किया बाहर तक। लेकिन पाकिस्तान ने क्या किया, ये मामला यूएनओ में दर्ज करा दिया कि भैया अभी तुम्हारा देश इसके आ, क्या है, इसके राजा ने तुम्हारे से विलय पत्र शामिल करने से पहले ही मैंने उससे ये चीज़, ये जगह जीत लिया है, तो ये तुम्हारा कैसे हो जाएगा। तो यूएनओ में ये केस अभी भी चल रहा है। इस कारण से ये जगह भारत का होते हुए भी भारत का नहीं है। इसको कहते हैं पाक अधिकृत कश्मीर, पीओके। ये क्या है, पाक अधिकृत कश्मीर। कायदे से राजा ने विलय पत्र में शामिल कर दिया, ये भारत के अंडर में आ गया है, लेकिन क्या किया था, पाकिस्तान के कबालियों ने इस पर वो कब्जा कर लिया था। इस कारण से अभी भारत का होते हुए भारत का नहीं है, पूरा का पूरा काम यहाँ पर पाकिस्तानी लोग ही करते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, ये देखिए उन्नीस में क्या हुआ था, भारत ने कुछ क्षेत्र क्या कर दिया, चाइना को दे दिया। उन्नीस में क्या हुआ था, इंडिया पाकिस्तान उन्नीस सौ बासठ में एक लड़ाई हुआ था, ठीक है। तो इस उन्नीस सौ बासठ में क्या हुआ था, पाकिस्तान क्या किया, अपना कुछ क्षेत्र को क्या कर दिया था, चीन को दे दिया था। और इसी जगह को हम लोग क्या कहते हैं, पाकिस्तान द्वारा चीन को दिया गया क्षेत्र है ये वाला। अब देखो साथ ही साथ क्या हुआ था, यहाँ पर चाइना भी क्या किया, उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के दौरान चीन द्वारा हड़प लिया गया। ये कायदे से ये भारत का है, लेकिन जो उन्नीस सौ बासठ में पंडित जवाहरलाल नेहरू के समय जो लड़ाई हुआ था उस समय क्या हुआ, भारत से चाइना ने जीत लिया था और फिर इसको रिटर्न नहीं किया भारत को। तो इसको कहते हैं अक्साई चीन। भारत का है लेकिन इसको चाइना ने जीत लिया था और इसको चाइना ने वापस नहीं किया। इस ये क्या हो गया, अक्साई चीन कहलाता है, ठीक है। यहीं पर है अपना सियाचिन ग्लेशियर। अब कायदे से कहा जाए ये एक्चुअल डायग्राम है भारत का, लेकिन अगर कहीं शो कर दिया जाए तो बहुत ज़्यादा विवाद हो जाएगा। भारत के पास सिर्फ और सिर्फ इतना ही ज़मीन है। ये जो लाइन दिख रहा है ना ये वाला, ये बस इतना ही कश्मीर है भारत के पास, इतना ही। ये अपने पास है नहीं, ये पीओके है, पाक अधिकृत कश्मीर है, अपने पास नहीं है। अक्साई चीन अपने पास नहीं है, बस अपने पास इतना ही है। अभी भी चाइना अक्साई चीन को अपने में दिखाता है और भारत का कोई छोड़िए, वो सब पॉलिटिकल मुद्दा है, हम लोग नहीं जाते हैं। कायदे से अपने पास इतना ही कश्मीर है, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा। तो भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है, मैकमोहन रेखा है। अफगानिस्तान और भारत के बीच में कौन सी रेखा है, डूरंड रेखा है, ठीक है। और भारत और चाइना के बीच में कौन, एक मिनट ना, भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है, रेड क्लिफ रेखा है ना, मैकमोहन रेखा नहीं है। मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच में है। भारत और पाकिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है, रेड क्लिफ रेखा है। और भारत और अफगानिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है, तो डूरंड रेखा है, ठीक है। भारत और चीन के बीच में है मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा किसी किसी बीच में है, भारत और चीन के बीच में है। लेकिन एक चीज़ याद रखने लायक है कि ये पूरा का पूरा मैकमोहन, पूरे का पूरे ये यहाँ से ऐसे नहीं है कश्मीर वश्मीर होते हुए, उत्तराखंड होते हुए, इन सब में मैकमोहन रेखा नहीं है। मैकमोहन रेखा सिर्फ और सिर्फ अरुणाचल प्रदेश के साथ है। मैकमोहन रेखा सिर्फ और सिर्फ यहीं पर है, यहाँ पर है, पूरे यहाँ पर भारत के साथ नहीं है। लेकिन हम लोग का क्वेश्चन आता है और हम लोग लिख बताते हैं कि भारत और चीन के बीच में कौन सी रेखा है, तो वो मैकमोहन रेखा है। कायदे से वो सिर्फ और सिर्फ अरुणाचल प्रदेश के साथ ही बनाता है, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग भारत और श्रीलंका के बीच में। भारत और श्रीलंका के बीच में मन्नार की खाड़ी है। भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सा जगह है, तो मन्नार की खाड़ी है। और भगवान राम ने ये जो पुल बनाया था, राम सेतु बोलते हैं इसको, इसका एक और नाम है आदम ब्रिज। क्या नाम है इसका, आदम ब्रिज नाम है, ठीक है। यहीं पर है पाक की खाड़ी, इधर है मन्नार की खाड़ी और इधर क्या है पाक की खाड़ी। और आदम ब्रिज में मतलब थोड़ा सा यहाँ पर हल्का सा बगल में है पम्बन द्वीप है। क्या है यहाँ पर, पम्बन द्वीप है। और पम्बन द्वीप में ही रामेश्वरम मंदिर है। एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि पम्बन रामेश्वरम मंदिर किस द्वीप पर है, तो पम्बन द्वीप पर है, ठीक है। और यहीं पर है अपना पाक जलडमरू। यहाँ से यहाँ तक के लिए क्या है, पाक जलडमरू करके है, ठीक है। उसको ये मतलब यहाँ से यहाँ तक को क्या बोलते हैं, पाक जलडमरू। किसके किसके बीच में है, तो भारत और श्रीलंका के बीच में। पाक जलडमरू किसके किसके बीच में है, भारत और श्रीलंका के बीच में है। यही आदम ब्रिज है। और रामेश्वरम मंदिर किस द्वीप पर है, तो पम्बन द्वीप पर है, ठीक है।
देखिए, अब देखते हैं हम लोग भारत की जो स्थलीय सीमा है वो कितनी है, ठीक है। स्थलीय सीमा पहले जान लेते हैं क्या होता है। भारत का वो क्षेत्र, भारत का वो क्षेत्र जो किसी दूसरे देश के साथ सीमा बनाता हो, स्थलीय सीमा कहलाता है। भारत या किसी भी देश का वो वह क्षेत्र या वह जगह जो किसी, वह स्थल जो किसी अन्य देश के साथ सीमा बनाता हो, क्या कहलाता है? स्थलीय सीमा कहलाता है। ये यहाँ से गुजरात से अगर मैं ले लूँ ऐसे, ये ऐसे जाते हुए पूरा यहाँ तक, ये बांग्लादेश होते हुए, ठीक है, पश्चिम बंगाल तक आ जाएगा। तो यहाँ तक अपना जो स्थलीय सीमा है कितना है? पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। कितना है? पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है, ठीक है। याद रखिएगा भारत का जो स्थलीय सीमा है वो कितना है? पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। और भारत की जो जलीय सीमा है, भारत की जो जलीय सीमा है, मतलब ये जो समुद्री तट वाला बस बात करूं तो जो समुद्री तट सीमा है वो है इकसठ सौ किलोमीटर। ये कितना है? इकसठ सौ किलोमीटर। और अगर मान लो यहाँ पर जो अंडमान निकोबार द्वीप है या इधर लक्षद्वीप है, उन सबको ले ले तो हो जाता है अपना सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर। स्थलीय सीमा कितना है? पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। समुद्री तट की सीमा कितनी है? इकसठ सौ किलोमीटर। अगर आप लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप ले ले तो पचहत्तर सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर हो जाता है। और अगर हम लोग स्थलीय सीमा और जलीय सीमा दोनों को जोड़ दें, मतलब पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर प्लस सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर, इसको जोड़ दें तो होता है बाईस हज़ार सात सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर। मतलब कुल सीमा कितनी है? बाईस हज़ार सात सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर है, ठीक है। इसके साथ अब देखिए हमारे देश के नौ राज्य ऐसे हैं जो समु क्या है, समुद्री सीमा बनाते हैं। एक है गुजरात पहला, दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा कर्नाटका और यहीं पर है गोवा और एक क्या है, केरल। एक दो तीन चार पाँच, पाँच राज्य हैं। इधर के तट को कहते हैं पूर्वी तट और इधर के तट, सॉरी, इधर के तट को कहते हैं पश्चिमी तट और इधर के तट को क्या कहते हैं, पूर्वी तट। पश्चिमी तट में कितने राज्य हैं? पांच राज्य। कौन कौन सा? गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका और पश्चिम बंगाल। और पूर्वी तट में देखेंगे हम लोग, ये हो गया अपना तमिलनाडु, ये हो गया आंध्र प्रदेश, ये हो गया उड़ीसा और ऊपर में है पश्चिम बंगाल। यहाँ पर चार राज्य हैं, एक दो तीन और चार। कौन कौन से? पश्चिम बंगाल, ये हो गया उड़ीसा, ये हो गया आंध्रा और ये हो गया तमिलनाडु। क्लियर है? देखिए यहीं से एक चीज़ और हम लोग जान लेते हैं कि समुद्री माइल्स, जैसे कि हमारे देश को कहाँ तक, मतलब जैसे एक ये जो समुद्री सीमा है ना, यहाँ से लेकर के 12 किलोमीटर दूरी तक हम लोग कुछ भी कर सकते हैं। हमारे देश में जो मन करे वो करे, एक से लेकर 12 किलोमीटर तक। इसको कहते हैं हम लोग, ठीक है, क्या कहते हैं, प्रादेशिक जल सीमा। एक से लेकर बारह किलोमीटर तक हम लोग कुछ भी करें उसको क्या है, उसको कहते हैं प्रादेशिक जल सीमा। क्या कहते हैं उसको? प्रादेशिक जल सीमा, एक से लेकर बारह किलोमीटर तक। और फिर वहाँ से और बारह किलोमीटर या समुद्र हमारा अपना जो स्थल सीमा है वहाँ से लेकर चौबीस किलोमीटर तक उसको कहते हैं संलग्न क्षेत्र मंडल। उसको क्या कहते हैं? संलग्न क्षेत्र मंडल। वहाँ पर हम लोग को साफ सफाई का ये सब का अधिकार मिला हुआ है। उसके बाद समुद्री सीमा से मतलब अपना स्थलीय सीमा से लेकर 200 नॉटिकल मील, 200 नॉटिकल मील तक हम लोग क्या कर सकते हैं, जैसे खनिज तेल का दोहन या किसी किसी चीज़ को जो जो समुद्र तल में है उन सब का उपयोग कर सकते हैं 200 नॉटिकल मील तक। ठीक है, इस चीज़ को याद रखना है ना। हमारा प्रादेशिक जल सीमा कितने किलोमीटर तक है स्थल भूमि से? 12 किलोमीटर तक। और संलग्न क्षेत्र मंडल कितना है? और 12 मतलब कि 24 किलोमीटर तक, चौबीस नॉटिकल मील ना, किलोमीटर नहीं बोलेंगे, 24 नॉटिकल मील तक है। और 200 नॉटिकल मील तक क्या है अपना अनन्य आर्थिक क्षेत्र है। कहाँ तक है? अनन्य आर्थिक क्षेत्र 200 नॉटिकल मील तक है। ठीक है, और एक नॉटिकल मील मतलब होता है 1.85 किलोमीटर। ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा। यहाँ पर हो गया अपना वीडियो, थोड़ा सा लंबा है, क्या करूँ, लेकिन अब वीडियो बड़ा बड़ा ही डालना पड़ेगा क्योंकि अगर पूरे भारत के और पूरे छत्ती भारत और इतिहास दोनों पढ़ा रहा हूँ ना, भारत का भूगोल और भारत का इतिहास, अगर हम लोग को फरवरी तक ख़त्म करना है, फरवरी नहीं, मैं इसको दिसंबर तक ख़त्म कर दूंगा। ठीक है, दिसंबर लास्ट लास्ट तक ये ख़त्म हो जाएगा इतिहास और भारत का भूगोल। आप लोग बस मेरे साथ चलते रहिए और प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल को, और अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। और अगर यही आप लोगों से गुजारिश है, इतना मेहनत कर रहा हूँ तो कृपया अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा अपने मेरे लिंक को शेयर करें अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही हो तो। मैं क्या है ये सारे के सारे देखे, अभी आप लोग देखे होंगे जो भी चीज़ बता रहा हूँ सबके सब मैप में बता रहा हूँ, सबका सब मैप में। तो भारत का भूगोल पूरा का पूरा हम लोग मैप से देखेंगे। छत और जो छत्तीसगढ़ का ट्रिक था, आज एक दोस्त ने कमेंट भी किया था कि सर आप छत्तीसगढ़ के ट्रिक को और डालिए, तो उसको मैं डालूंगा, लेकिन छत्तीसगढ़ का जो ट्रिक है हर संडे को डालूंगा। ठीक है, बाद में हम लोग छत्तीसगढ़ पे ही पूरा का पूरा फोकस करेंगे क्योंकि पचास परसेंट छत्तीसगढ़ का ही वेटेज रहने वाला है अभी भी। ठीक है, और बस इतना ही बोलना था, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करिए। Thank you, धन्यवाद।